हलो फ्रेंड्स नमस्कार मैं अनुराधा है हेल्थ केर प्रफेशनल और स्वागत है आपको अनुराधा केर के एक और नए इंफोर्मेटिव वीडियो में आज के वीडियो में हम जानेंगे कि प्रेग्निंसी की दोरान अगर किसी भी समय पर आपको पिंकिस कलर यानिकी गुलावी लाल कलर यानिकी रेड और भूरा कलर यानिकी ब्राउन कलर के डिस्चार्ज होता है तो इसका क्या मतलब है कब आपको साबधनी वरतनी चाहिए और कब आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए तो वीडियो बहुत इनॉलेजबल है और इन्फरमेटीव है इसलिए लास्ट तक जरूर देखेगा अगर अभी तक आपने अनुराधा कैर चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है या फिर अनुराधा कैर चैनल में नाए है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीज़े और साथ ही साथ बेल आइकन को भी हिट कीज़े ताकि इसी तरह का इन्फरमेटीव वीडियो आपको आगे भी मिल सके बहुँ भी मुक्त प्रेगनिंसी में बहुत सारे कारणर के बज़े से ब्लेडिंग हो सकता है जिसका कलर पिंक भी हो सकता है और ब्राउन याने की भूरा रंग भी हो सकता है तो कौन सा कलर का क्या मतलब है और कब आपको सतर्क रहना चाहिए कब आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए इस व कहलेंसे एक महिने ए देड महिने के राउंड जो हल्का पिंकस का या फिर भूरा रंगर ब्लेडिंग होता रहे वह सकता है इंप्लानटेशन भ्रीडिंग है आपका जो जाइकोट यानि कि ब्रून आपके घर्भाष है के दिवार के चिपकने से बज़ा से थोड़ा सा bleeding होता है जो कि एक दिद दिन में रुक जाता है ये बिलकुल भी नॉर्मल है इसमें परिशान होने वाला कोई बात नहीं है कब परिशान होने वाला बात है pregnancy के एक महिना या देड महिना में ectopic pregnancy के बज़े से भी आपको bleeding हो सकता है Ectopic Pregnancy मतलब आपका जो जाइकोट यानि के जो भुरून है वो यूटरेस में ना चिपक कर यानि की गरभासा के धिबार पर ना इंप्लांट होकर वो फैलोपी यान ट्यू में जाकर इंप्लांट हो सकता है यह एक Life Threatening Condition होता है जिसमें जान भी जा सकती है तो आप इसे कैसे पहचानेंगे अगर Bleeding के साथ साथ आपको DGNES यानि की चकर आ रहा है Soldier यानि की कंधे में पेल हो रहा है या फिर आपको fever चकर आ रहा है या फिर आपके पेट के निचली से में बहुत जादा तेज दर्ध हो रहा है तो हो सकता है कि ectopic pregnancy है और इस खेत्र में आपको तुरंत ही आपको doctor से मिलना चाहिए तीसरा जो condition है अगर pregnancy के दोरान किसी भी समय आपको red color का यानि कि लाल रंग का कैसे पहचानेंगे यह से कट लग जाने पर जो fresh blood आता है लाल कलर का तेज लाल कलर का जो bright red color का जो blood होता है अगर pregnancy के किसी भी समय पर उसी टाइप का bleeding हुआ और साथ ही साथ हो सकता है यह पेन के साथ हो या फिर पेन के बिना भी हो सकता है आपको दर्ध भी हो सकता है दर्ध नहीं भी हो सकता है क्राम्पिंग नहीं भी हो सकता है लेकिन इसके साथ साथ आगर आपको बहुत ज़्यादा फ्लूइड आ रहा है या फिर अब्डोमिनल याने की पेट के निचले से में थोड़ा पेन हो रहा है तो यह मिस्क्यारेज का भी संकेत हो सकता है तो इस खेत्र में आपको बिना देर प्लेट्स पोलते हैं उसके इंफेक्शन के चलते भी वह बहुत साफ्ट हो जाता है और साथ ही साथ अगर इस दोरह ना फ्यूजिकल रिलेशन रहा तो ब्लड वेन यानि की जो सीरा प्रशिरा होता है वहां पर फट चाकर भी ब्लेडिंग हो सकता है यह नॉर्मल चीज होत 40 वी के दवरान इसमें क्या होता है कि आपका जो म्यूकोस फ्लॉग होता है वह बड़ा हो जाता है वह बहुत ज्यादा डिस्चार्ज होता है ब्रावनी कि पिंग कलर का या फिर हलका ग्रेव कलर का डिस्चार्ज हो सकता है 361 से 46 यह निकि 9 महीन जब आपका डेलिवरी का ताइम आरहा होता है एसमें क्या होता है ना आपका जो सर्विक से वो भी सॉफ्ट हो जाता है ताकि वह बच्चे को जो बाहरी infection है उससे बचा सके जो बाहर बैक्टरियां होता है या पिर जिबानों होते हैं वह बैक्टरियां गरभासाय के अंदर ना घुष सके से इसलिए भाइब भाइब साधरे आपने आपको एसे ही तैयार करता और एक कंडिशन होता है ऐसे में ब्लीडिंग होता है अगर अब का प्लासेंटा ठीक से डेवलोप नहीं हो रहा है और डेवलोप नहीं हो पाता है तो इस क्छेत्र में भी当ड इसा ब्लैडिंग हो सकता है या całगिसमी सेकते हैं और ऐतुरुत को है कि उसके साथ में मतोदाम किए एस subscribed में और इस कंडिशन में इस ब्लीडिंग को आप बिल्कुल भी निकलेट मतु कीजिए। और आम देखा ना कीजे इस तोरान आपको अपने डॉक्टर से एक बार जरूर मिलना चाहिए क्योंकि यह हो सकता है कि यह साधारण ब्रेडिंग ना हो तो कैसा लगा आपको वीडियो जरूर बताएगा और एक नए इंफरमेटी वीडियो के साथ फिर मिलती हूँ तब तक के स्वेलियो स्वेलियो थेल्थी अ श्हपी